नक्सा सुद्धी करन पकवाडा चल रहा है जिस पर काम अभी शुरू ही हुआ है जो पांच प्रकार की तुरुटियां दिखाई दे रही हैं जिसमें सबसे अधिक तुरुटियां सबसे अधिक नमबर्स प्रते ग्राम की अन्लिंग खसरा की हैं इसी प्रकार की तुरुटिय फॉर में या एक्सल फॉर में कैसे सेव कर सकते हैं उनका प्रिंट आउट कैसे निकाल सकते हैं इन सब के बारे में बताएंगे जिससे आपको काम करने में सुबदा हो क्योंकि हर बार MP भूलेक की साइट पर जाकर रिपोर्ट को देखना मुश्किल होता है तो इस वीडियो मे इसी पर बात करेंगे जैंद, जै जवान, जै किसान आप देखना सुरू कर चुके हैं ग्यानोदय ग्यान सबसे पहले आपने MP भूलेक साइट को ओपिन कर लेना है यहाँ पर दो माडूल दिये गए हैं एक रिकार्ड सुद्धी करन पक्वाड़ा या फिर ये मोबाइल मे भी जाके देख सकते हैं जैसे थ्री डॉट पर आप किलिक करेंगे तो यहाँ पर ये ये रिपोट का ओप्षन दिया गया है इस पर भी आप किलिक करके जा सकते हैं लेकिन मैं रिकार्ड सुद्धी करन पक्वाड़ा के मोडूल पर जाकर किलिक करता हूँ है जब रिकार्ड सुद्धी करन पक्वाड़ा चला था तब ये नया मोडूल जोड़ा गया था इसी में इन्होंने नक्षा सुद्धी करन पक्वाड़ा के भी मोडूल जोड़ दि के लिए नक्सा तर्मीम पक्वाडा नक्सा तर्मीम पक्वाडा पर क्लिक कर देना है ओपन होने में थोड़ा समय ले सकता है तो आप बेट कर लें ये ओपन हो गया है ओपन होने के बाद यहां पर करेंट डेट के हिसाब से रिपोर्ट आ जाती है तो रिपोर्ट पर किलिक कर दें रिपोर्ट देखें पर जैसे ही किलिक करेंगे तो इसमें जिले वाइज डिटेल्स यहां पर खुल जाएगी जैसे यह रिपोर्ट खुलती है यहां पर तो बावन जिले बावन जिलों की जानकारी दी गई है बैसे 2022 के साब से 55 जिले हो गए हैं तो यहां पर एक बार में इसक्रीन पर दस कि जिलों की नाम आते हैं तो आपने क्या करना है प्रिविष्टी में 100 कर लें तो पूरे जिले एक साथ ही open हो जाएंगे 100 करके कर लेते हैं इसके बाद आप अपना यहां पर जिला को select कर लें आप जो भी जिले हैं उस पर ये blue color का है इस पर अंदर जा सकते हैं इस पर जो भी blue color के यहाँ पर निशान आएंगे blue color से mark होंगे उनके अंदर और भी कुछ information है यह आप समझ के चलिए तो आप हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया है इसके बाद तैसील आ जाती है तो मैंने तैसील पर क्लिक कर दिया है तैसील पर करने के बाद आपके सारे ग्राम यहाँ पर open आ जाएंगे वही इस्तिति यहाँ पर है अधिक ग्राम होने के बाद या तो आप यहाँ प्रविष्टियों को बढ़ा दें या फ तो ये सारे ग्राम यहां पर आ गये हैं आप अपने ग्राम को यहां पर सवैक्ट कर ले देख लें आपका ग्राम कहां पर है तो हमने अपने ग्राम पर यहाँ पर आ गए हैं और इसमें यह देखिए अनलिंक नक्सा अनलिंक नक्सा अनलिंक खसरा डुप्लिकेट यह सारी तुर्टिया यहाँ पर दी गई है तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पर जैसे आपने क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि कुछ एक्षन नहीं हुआ लेकिन एक्षन हो चुका है आपकी तुर्टिया मैं सर्वे नंबर के उपर दिख रही है लेकिन यह इस जगए पर नहीं दिखेंगी तो आपने क्या करना है इस स्क्रीन को ऊपर लेके चलना है यह क्योंकि ऊपर आता है उसी जगए पर उपन नहीं होते हैं कि यह देखिए यह सारे तुर्टिया देखने लगी हैं यह सारे सर्वे नंबर अनलिंक नक्सा के हैं जो की जिस पर हमें काम करना है इस सारे सर्वे नंबर इस पर 71 सर्वे नंबर हैं जिन पर हमें काम करना है यह सर्वे नंबर आपने इतने सारे सर्वे नंबर हैं कई लोगों के तो 3300 हैं तो इन सब को नोट करना मुझके लोगा सभी को यह के कॉपी में लिखना फिर इन पर यह नाम लिखना तो ये तरीका जो है मैं बताता हूँ इस पर क्या इसके शुरुवात में स्टार्टिंग में ये निशान बना हुआ है एक्सल का ये एक्सल का निशान है इस एक्सल के निशान पर किलिक कर देना है जैसे आप किलग करेंगे यह देखिए यह डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है तुरुटी अलिंग नक्षा की यह डाउनलोड कम्प्लीट होने के बाद इसको ओपन कर लें किसमें ओपन करना है एक्सल में ही ओपन कर लेता हूं तो यह यहाँ पर डाउनलोड कम्प्लीट हो गया है और यह आपकी फाइल यहाँ पर आ गई है तो इस पर हम क्लिक कर देते हैं तो यह देखिए हमारे एक्सल फॉर्म में यहाँ पर यह खुल गया है आप ज़रूरी नहीं आपको एक्सल पर काम आता है काफी सिंपल है आप इसको कर सकते हैं अब देखिए सर्वेक्षण किर्मांग 112.13 इस प्रकार के पूरे सर्वेक्षण किर्मांग किये यहाँ पर दिये हुए हैं अब आपने क्या करना है तो आपके बात या तो ओफलाइन खसरा होगा यदि ओफलाइन खसरा नहीं है तो आपने इवस्ता इवस्ता डाउनलोड किया होगा या नहीं किया है तो डाउनलोड कर लें यह MP भूलेक साइट पर मौजूद है तो इवस्ता पर यहाँ पर देख लेते हैं मैं 153 सर्वेक्षण काविज है तो यह इवस्ता की पीडियेव है 153 यह देखिए 153 अपन 153 अपन टू विरेंद स्विंग यहाँ पर मौजूद है तो विरेंद स्विंग को जैसे ही आप इस सेल पर क्लिक करेंगे तो उपर एडिट ओप्षन आ जाता है या तो आप इस पर क्लिक कर दें और डायरेक्ट यहाँ पर बिरेंद स्विंग डाल कर ओके कर दें तो यह देखिए यह बिरेंद स्विंग यहाँ पर आ गए है यादि इस पर नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर यह निशान दिया हुआ है इस पर क्लिक करके और यहाँ पर यह टाइप कीबोर्ड का निशान है इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आके यहाँ पर भी आके आप लेख सकते हैं और ओके कर देते हैं तो यह देखिए इस तरीके से आप पूरे सरवे नंबर के आंगे किर्शक का नाम नोट कर लें सारे किर्शक के नाम नोट करने के उपरांत आप इसको सेव कर लें यह आपके मोबाल पर सेव रहेगा अब इसको इस फाइल को इस एक्सल सीट को आप या तो यहाँ पर नाम टाइप करके यहीं पर कर लें या फिर शिर्फ सरवे नंबर के हिसाब से ही आप प्रिंट आउट निकाल लें फिर उसके आंगे पैन से लिख दें तो वो भी एक तरीका है पैन से लिखके अपने पास प्रिंट आउट रख लें तो इससे क्या होगा कि आपकी यह इससे क्या होगा यह आपकी फाइल आपके पास मौझूद रहेगी आप तरह देख सकते हैं कि इन इन सरवे नंबरों पर हमने काम करना है इन सरवे नंबरों से आदेश करवाना है कि आपने डायरेट करना है किर्शकों के बंटांकन कराना है जो भी है अभी यह फाइल हमार आपकी save हो जाएगी, पूछे का कहां पर save करना है location, आप location डाल के phone में, document में जहां पर भी रखना चाहते हैं, इसको मैं phone पर कर लेता हूँ, और यहां पर किस gram का है, उस gram का नाम भी डाल दें, और done कर दें, और यह save हो जाएगी, अब हम चलते हैं, बापस देखते हैं कि यह ह आपने मुवाइल पर हम आ गए हैं और यहां पर कि रिसेंट में यह देखिए यहां एक्सल एक्सल फॉर्म में यहां पर हमारी फाइल है हम इसको किलिक करेंगे जैसे ही तो यह देखिए बन 53 में बीरन सिंग नाम से यह सेव हो गई है अब इसी सीट को आप ले जाके अपने वार्ट से एक दूसरे को सेंड भी कर सकते हैं और इसका प्रिंट भी निकाल सकते हैं इस प्रकार से आप यहां पर काम कर सकते हैं तो काम करने के जो भी सोटकट तरीके हैं इस चैनल पर आपको बताते चलेंगे पहले भी कई वीडियो यहां पर आ गए हैं और आगे भी नक्सा सुद्धिकरण के और वीडियो आना वाकी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकरिशन आपको मिलती रहे जहन थैंक यू फॉर वाचिंग हैवे नाश डे